नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dipesh gour में। जैसे कि आप सभी को पता है, हम जब भी आते हैं कोई ना कोई नई भर्ती अपडेट लेकर आते हैं। तो यहाँ पर हम आज आज लेकर आ चुके हैं आईपीपीबी में निकली है भर्ती, मतलब इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में भर्ती निकली है, जिसकी आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना है, एज लिमिट क्या रहेगी, सैलरी कैसे मिलेगी, आवेदन किस प्रकार से करना है, क्वालिफिकेशन क्या क्या रहेगी, सभी जानकारी आपको दी जाएगी। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें ताकि आप सभी को वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। यहाँ पर अब आपको डेली अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आपको जैसे कि पता है कि हमारी एक वेबसाइट भी है यूट्यूब चैनल के साथ साथ, तो वेबसाइट पर आपको जो है वो भर्ती की संपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। साथ ही वहीं से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले जाना है क्रोम गूगल पर, आपको सर्च करना है G O U R N E W S twenty four, Gour news twenty four लिखकर आप जैसे ही करेंगे आपको पहले ही वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पहली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाएगा। अभी तक आपने हमारी वेबसाइट को फॉलो नहीं किया तो यहाँ पर आपको फॉलो का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ से आप फॉलो कर सकते हैं। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में ऑफिसर पद पर भर्ती निकली है, जिसकी एज लिमिट 45 साल है और सिलेक्शन आपका इंटरव्यू के माध्यम से होगा। इसका ना तो कोई एग्जाम होगा ना ही कोई प्रोसेस रहेगी, केवल आपका इसमें इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने इसकी पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्ती निकली है। यह भर्ती संविदा के आधार पर की जाएगी। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसका आवेदन किस प्रकार से करना है वो भी हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। भर्ती का नाम है एग्जीक्यूटिव। आवेदन शुरू कब से हो चुके हैं इसके 6 मई 2024 से, और आवेदन की आखिरी तारीख क्या है 24 मई 2024। आवेदन शुल्क जो डेढ़ सौ रुपये वो S T S C E W S उम्मीदवारों के लिए और जो सात सौ पचास रुपये हो वो ओ बी सी और जनरल कैटेगरी के उम्मीदवार के लिए। भर्ती का वीडियो जो कि आप यहाँ पर अभी देख ही रहे हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है, तो आप यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन हो जाएंगे। कुल पद यहाँ पर कुल रिक्त पदों की संख्या चौवन है दोस्तों। कौन कौन से पद है? एग्जीक्यूटिव एसोसिएट कंसल्टेंट के 28 पद है, एग्जीक्यूटिव के 21 पद है, एग्जीक्यूटिव सीनियर के 5 पद हैं। आयु सीमा की बात करें दोस्तों, सबसे ज़्यादा नौकरी जब भी आप कोई जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है एक आयु सीमा और एक शैक्षणिक योग्यता। तो शैक्षणिक योग्यता में यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि न्यूनतम आपकी, ठीक है, आपको छूट भी दी जाएगी यहाँ पर तेरह वर्ष और पंद्रह वर्ष की छूट दी जाएगी P W S T S C उम्मीदवारों के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपकी आयु सीमा छप्पन वर्ष के अधिक नहीं होनी चाहिए। आयु सीमा में छूट दावा करने वाले उम्मीदवारों की आयु एक चार दो हज़ार चौबीस को छप्पन वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अलग-अलग पद के लिए अलग-अलग शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्रथम पद, द्वितीय पद और तृतीय पद, इन तीनों के लिए अलग अलग यहाँ पर आयु सीमा वो सॉरी शैक्षणिक योग्यता रखी गई। उसके बाद डॉक्यूमेंट की बात करें तो जो जो आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उसके लिए संबंधित ज़रूरी डॉक्यूमेंट जो अप्लाई करते हैं आपको देने होंगे। तो दोस्तों सबसे ज़रूरी इसमें और होता है कि एक सैलरी, हमें सैलरी कितनी मिलेगी। मान लो हमारी आयु भी आ, सही है, शैक्षणिक योग्यता भी अप्लाई हम कर सकते हैं, तो हमारी जो है वो सैलरी कितनी रहेगी। तो सैलरी सिलेक्टेड उम्मीदवारों को दस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये तक सैलरी प्रति माह उम्मीदवार को दी जाएगी, ठीक है। अब बात होगी सैलरी की बात होगी, आयु सीमा की बात होगी, शैक्षणिक योग्यता की बात होगी। इसमें हम सिलेक्शन किस प्रकार से होगा, चयन साक्षात्कार के आधार पर किया जाएगा। हालाँकि बैंक साक्षात्कार के अलावा मूल्यांकन, समूह चर्चा या ऑनलाइन टेस्ट आयोजित करने का अधिकार सुरक्षित रखता है। केवल पात्रता मानदंडों को पूरा करने से कोई उम्मीदवार साक्षात्कार, समूह चर्चा, ऑनलाइन टेस्ट के लिए बुलाए जाने का हकदार नहीं हो जाता। आईपीबी के पास प्रारंभिक स्क्रीनिंग, शॉर्ट लिस्टिंग के बाद मूल्यांकन, साक्षात्कार, समूह चर्चा या ऑनलाइन टेस्ट के लिए केवल अपेक्षित संख्या में उम्मीदवारों को बुलाने का सुरक्षित अधिकार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आपने इसमें आवेदन किया है तो इसकी अंतिम रूप से चयनित उम्मीदवारों की सूची वेबसाइट पर उपलब्ध कराई जाएगी। अब कौन सी वेबसाइट पर, चलिए वो भी हम जान लेते हैं। आईपीपी की वेबसाइट IPPB online dot com पर जाइए, होम पेज पर करियर ऑप्शन का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। रजिस्ट्रेशन करने वाले, रजिस्ट्रेशन करके आवेदन फॉर्म आपको भर देना है। जो जो आप जिस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हैं ज़रूरी डॉक्यूमेंट वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फीस का भुगतान कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रिंट आउट लेकर रख लेना है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ऑनलाइन आवेदन की लिंक, चलिए यहाँ पर हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो है वो नया ऑफिशियल वेब नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। इसमें आपको संपूर्ण जानकारी देखने को मिल जाएगी दोस्तों। सॉरी, यहाँ पर आपको ऑफिशियल वेब वो देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन, इसमें आपको संपूर्ण जानकारी देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की, हम कहाँ से आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे कि मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया, आपको पूरी प्रोसेस सेम करना है, आपका यहाँ पर आवेदन सफलतापूर्वक हो जाएगा। अगर आप S T S C E W के कैंडिडेट हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये लगेंगे। अगर आप ओ बी सी या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको क्या सात सौ पचास रुपये यहाँ पर आपको देने होंगे। तो दोस्तों भर्ती कैसी लगी इसमें आप ज़रूर हमें बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल और साथ ही वेबसाइट को फॉलो नहीं किया है तो ऐसी ज़रूरी अपडेट पाने के लिए ज़रूर फॉलो करिए, ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके साथ जल्द मिलेंगे। दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो यहाँ पर जो आपको बताने वाले हैं वो पंचायत लेवल पर पंचायत लेवल पर रिपोर्टर की एक भर्ती निकली है, जो कि आप अपने गांव में रहकर वहां पर रिपोर्टिंग कर सकते हैं ओनली फॉर पंचायत की। तो दोस्तों उसका वीडियो हम नेक्स्ट डे जल्दी आपको यहां पर देने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके साथ जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।